हेलो बच्चों, let's read this question. The question says assertion given है एंड्रोजन स्टिमुलेट मस्कुलर ग्रोथ। तो असर्शन जो है वो करेक्ट है कि एंड्रोजन्स बेसिकली मस्कुलर ग्रोथ करवाती हैं, मसल्स बढ़, जैसे एंड्रोजन्स में अगर हम बात करें तो मेल के अंदर टेस्टोस्टेरोन रिलीज होता है। तो पिट्यूटरी के बाद आप देखते हो कि जो मेल होते हैं उनकी बॉडी में काफ़ी डिफरेंस आ जाता है क्योंकि मसल की ग्रोथ हो रही है, ठीक है। सो असर्शन करेक्ट है हमारा। देन गिवन है reason androgen produce catabolic effect on protein and carbohydrate metabolism. तो ये इनकरेक्ट है। देखो क्या बोला जा रहा है कि मान लो कि ये protein का मॉलिक्यूल है, catabolic इफेक्ट मतलब कि ये protein के मॉलिक्यूल को छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट कर देंगे। बेसिकली अगर हम कहें तो अमाइनो एसिड में कन्वर्ट कर देंगे अगर हम इसको protein मान रहे हैं तो। तो इसको हम catabolic कहते हैं कि एक बड़े मॉलिक्यूल को आप छोटे मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट कर दो। बट यहाँ पे क्या होता है कि छोटे-छोटे मॉलिक्यूल से बड़े मॉलिक्यूल बनते हैं, ठीक है। अब मस्कुलर ग्रोथ हो रही है तो protein चाहिए होगा, अमाइनो एसिड थोड़ी चाहिए होंगे, राइट। तो बड़े मॉलिक्यूल बनते हैं। तो, अ, जो Androgens है वो एनाबॉलिक इफेक्ट शो करते हैं, catabolic इफेक्ट शो नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। ऑप्शन देखते हैं, both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion, एक इनकरेक्ट हो जाएगा। बी में भी दोनों को ट्रू बताया है, बी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। सी में असर्शन को ट्रू बताया, रीजन को फॉल्स बताया, सी करेक्ट जा रहा है। एंड डी में असर्शन को फॉल्स बताया, रीजन को ट्रू बताया, डी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। हमारा करेक्ट आंसर चला जाएगा ऑप्शन सी। इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आपको इलेवेंथ की न्यू एनसीईआरटी में पेज नंबर 241 पे मिलेगी। आई होप कि आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया है।